और distorted geometries की पहचान क्या है कि उसमें क्या होता है कि जो जो उसमें central atom होता है उसमें कम से कम एक लोन पेर होता है जो central atom होता है उसमें कम से कम एक लोन पेर होता है यह उसकी पहचान होती है ठीक है तो यहां पर हम अभी बात करते हैं इसके अंदर मैंने आपको जो तो यह सबसे पहला आपके पास हो गया आप उसी में अगर मान दो जैसे अपने एक बार वैसे बात करें आप एक बात को समझना अगर अगर एई बी है और इस पर अगर कोई लौन पेर हैं बी इन पर वी तो क्या जुमेट्री पर असर पड़ेगा उस पर फरक पड़ेगा नी ठीक है उसी तरीके से यानि अगर आपके कंपाॉंड में सिर्फ दो ही आटम जा जा जाते हैं ना तो वह हम डिसकुस नहीं करेंगे क क्योंकि दो एटम वाला मॉलेक्यूल हमेशा लीनियर ही होता है तो हम क्या करेंगे जैसे आप देखिए मैंने बात जो शुरू करी आपने जब रैगुलर जुमेटरी बनाई थी यू वाट यू वाज फर्स्ट मॉलेक्यूल वाज एवी टू लेकिन हमने एवी टू से क्यों अब अगर इसमें ऐसा करूं कि मैं एवी एल यू यह इस पर मैं लोट करने जो में विए यह विए तो पुछ है ना बेसिकली दो एवी रहिगा ना तो लीनियर है इसी दिए मैंने डिसकस नहीं किया तो फिर मैंने बात शुरू करी एवी 3 से यहीं तीन इलेक्ट्रान पेर होते हैं लेकिन डिस्टॉर्ड में बॉंड पेर के साथ साथ लोन पेर होते हैं तो हम इसको जन्रेट करने का तरीका एक बड़ा आसान से हैं कि पहले आपको रेगुलर जोमेटरी परता हो एवी 3 की जोमेटरी क्या थी तो इसमें से मैंने एक भी हटा दिया और यह उसकी जगा पर एल लगा दिया तो इसमेटरी कैसी रहेगी बैसी के लिए कुछ है थोड़ी ठीक है ना यह है अब अगर एक आप से बात करी जाए जैसे आपके आपको मता है वी ए सी पी आर का मोस्ट इंप नहीं नहीं जो वी ए सीपी आर का सबसे इंपर्टेंट पॉइंट है उसके एक रेक्रॉं पेर के रिपल्शन का जो उसने बताया हुआ है सबसे स्वाल इसरों पर बात करते हैं आज आप इस टेट में हैं, जैसे, अगर मैं आपसे बात करूँ, यह बॉरॉन ट्राइफलोराइड है, मैं ऐसे नहीं कहता है, मैं बॉरॉन ट्राइफलोराइड आपको देता हूँ, और मैं आपको किसमें बॉन्ड एंगल ज्यादा होगा कि मैं आपको इंट देता हूं या तो बीए फ्री में ऐसो डूब कितना दो अप्शन हैं अजी शेरब क्या कियते हैं मास का हैं शेरब कि अजी अग्चा वनटी वन ट्वेंटी आपने वेजर भी कर दिया है कि एसो डू में ज्यादा होगा है गए ट्रीफ्लोराइट बोरोन का अटॉमिक नंबर क्या होता है है बोरोन का अटॉमिक नंबर क्या होता है गुर्लीन तो फाइव का मतलब हुआ उसमें डिस्टिबुशन क्या होगा टू और थी तीन एक्टॉन है उसके पास और तीन फ्लोरीन से बॉन्ड बनाया उसने ऐसे यह क्या जोमेट्री होगी क्या जोमेट्री होगी ठीक है यह बीएफ्ट्री है कि यह बॉन्ड एंगल है जो भी बॉन्ड एंगल है अप्ट्री इसलफर डाइक्साइट की जब आप बात करते हैं ठीक है थोड़ा सा सबर से काम लें सल्फर का चलो दुर्वेश आप ही बताएं सल्फर का अटॉमिक नंबर बताएं सिक्स्टीन का मतलब डिस्ट्रिविशन क्या हूँ एक इधर बॉन्ड बनाना है एक इधर बॉन्ड बनाना है ठीक है तो ऑक्सिजम कितने बना सकता है दो बनाने सकता यह एक इन बना ओंड यह एक बना अ गड़ ऑगगे में कितने असके पास कि धीजिए अचे-धर शेंट Daar वान выб작 106 में से चार लंगे लोग गग अब यह रेगुलर जुमेट्री इस टॉटेट है ठीक है कोई बात ने वह एक अलग बात है क्योंकि इसमें सेंटल एक पर लोन टेर है बहुंद एक इसमें ज्यादा होगा अब एक जवाब आया बी एक त्री अब एक है इसमें एक पर आज़ने के इसमें और उसको दिस्टॉटेटे बोलते हैं वह जी क्यों यह बेख रहे हैं डेह भाइखो यह अफिको यहाँ पर ही पल्शन कूंसी रिपल्शन है बाज भाण्फंपर एक पर रिपल्शन तो कौन से बॉंड्स पर ज्यादा दबाब पड़ेगा? एसो टू वाले यह बिचारे जो एसो टू वाले बॉंड्स है ना इन एसो टू वाले बॉंड्स पर ज्यादा दबाब पड़ेगा इन पर ऐसे इस तरह से, जो है नहीं, ऐसे दे तो िनको और दबाब पड़ेग jours, कि हूं, लोन पर दबाब दबार इनको जब यद्या दबाएगा, एक्शहत का होगा? दबाब जाना पड़ेगा बिचारों पर तो भॉन्द आंगल क्या हो जा Ctrl आगेगा, क्योंकि यह तो कुछ है इना एंगल तो आटम्स के बाउंड के बीच वह निकलेगा ना बाउंड एंगल तो बाउंड के विच वह निकलेगा यह तो लोन पेर आप दिखा रहे हों इस तरह के अनलेसिस आपने करने तो BF3 का bond angle जाता होगा लेकिन विचाला जो sulfur tax rate उसे लोन पर रहने कारें यह करीब आ जाते हैं इसे पास आ जाते हैं तो यह जो आपने जाता है क्या चीज़ वो बात की बात है मैं अभी फिलाल जो comparison दूँगा मैं आपको देखिए comparison हमेशा ऐसी चीज़ों में दिये जाता है जो compare किये जा सके है theoretical कई ऐसी चीज़े होती है कि मिस्ट्री में जो आप सिर्फ experiment की पता लगा सकते हैं ऐसी चीज़े आपको नहीं जैए इसे मेरे तीनों में इन दोनों में बराबर बराबर के आपके electron pair है कि नहीं है दोनों यह जो है यह हो गया है तो कहने का मतलब यह है कि अगर अगल क्या होता है क्या हो जाता है क्योंकि वह जो है लोन पेर आने पर लोन पेर का क्यां पर जादा दो आप दो आपके अपने बहुत अपने पास लोह की तार है लोह की तार को पर से दबाओ जाते जतना ज्यादा दबाओगे उतना वह करीब आजए और उसको लिंप बस वही सीव तो अब आप देखो आपने इसका तो आपने बता है मैं थोड़ी पता है क्योंकि लुइस वाला सिस्टम तो फेल हो गया मैं आपको बाता हूं आपको इसी तरीके से बिनाने परते है लुइस ने कोशिश करी थी कि मैं एक सेट आफ स्टेप बता हूं और करें लेकिन वह सिर्फ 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 जब सेंटल एक्टम आपका सेंटल पीरिड को तब तक थीग रहता है आगे वह गड़ब दो क्योंकि आपको इसे अपने आप करने हैं समझें मिला आपको हां जैसे चुट-चुटी बाति मानलों oxygen divine इसमें तो अगला आता अपने पास अब अब जैसे आपने लिखा अब इसको मैब अगला देखना चाहूं इसमें और और मोडिफिकेशन तो क्या कर सकता है लेकिन लोन पर तो कुछ होता ही नहीं यह तो कैसा होगा लिए इसको डिसक्स करने को मतलब नहीं तब हम अगी बढ़ जाते हैं इसके अंदर अपर अपर नगया है अब अब क्या कर रहा है अगले जो दो स्क्रक्चर अपन बनाने वाले हैं वो इस दो कर टेक्रिक निदो तो आपने पहले एक ही स्क्रिच्चर बनाया है अगला स्ट्चर अब बनाते हैं वो है अब ही करते हैं करते हैं एक पर दिजा ये कर लो कि अधी कि त्री अधी कि अब अब अधी त्रीयल में कि सबसे पहले अगर अपन बात करें इसका स्ट्रक्चर बनाने मालो चार पर अधी कि जब एक एक पर चार बॉन्ड लगे होता है तो जुमेंट्री को क्या बोलते हैं अधी कि अधी कि अधी आजिए उसक्षन क्या बोलते हैं लिए इसए उता लिए कियसा दिखता है कि देखो एक बार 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 बात करूंगा अपको अगर आप घर जा के पढ़ो गया नहीं न तो सब साफ हो जाएगा आप खुद एफर्ट नी डालोगे तो बात नहीं बन से क्यों भी दुरूब पढ़ाई की ती घर जा की करना नहीं नहीं देखो आप आप एक बात को समझोगे मुझसे तो बेवानी चली नहीं सकती आपकी तो आप प्लीज आप अपने आपको पुश करोंगे रिजल्ट आएगा बहुत अच्छा लगेगा जबाब कर दो नहीं तो तो आप जाओगे तक गए मर गए ठीक है उसके बाद खापे लिया टीवी देख लिया सो गए वह नहीं जब तक आप खुद के लिए टाइम ही निकालोगे कोई जबसी गुट्टी होल के नहीं बिला सकता हो आपके पास रोट्स हो सकते हैं आपके अस लेक्च्छर दोते हैं आपने अटेंटिवली सुना और अची बात है लेकि अब देखो वह आपका दिल जानता है कि आप कितना टाइम देता है हमें से कोई ऐसा नहीं जल्दी बूल जाए चीज़ और इतनी बारी चीज़ भी नहीं तो बहुत मुश्किल कॉंसेप्ट आइसा नहीं एभी फोर में जोमेट्री कैसी थी टेट्रहेटर ठीक है और पीज भी अगुकि मिल्कुल जैसे मेरे बेटे को बढ़ा रहा है ऐसे मैं आपसे कि इस चीजिक आप समझो बात को यहां पर हिए इसी और यह आपको बताया था जो है यह मैंनैं आपको समझाववे था अब इसमें क्या होता है कि यह किसी जगा पर आपने क्या करना है कि यह लोग पर इसका नाम जो होता है इसको बोलता है पिरा मेडल इसमें बॉंड एंगल की टेंशन से आप परे होगे इसके अंदर क्योंकि बॉंड एंगल इनके अलग अलग होते हैं तो अपने आप नहीं करने हां रेगुलर में सारे याद करने थे आप आप कि अच्छा और क्या कि अगजेंबल के अगन बात करते शब्टो काई भी अ कि अब जवाब नहीं मतलब बिटाई कि कैसे एक दो तीन चार पांच यह बॉंड बनाने से पहले बात करना है जब अपने को एक्टम से लेक्ट करना भी यह कौन सा मैं आपको इसके एक्जेंपल बताना चाहता हूं तो यह कोई भी नाम पुकारता हूं तू बोलती है कि अधिक है कि यहां पर क्या है आपके पास आया ना नंटो का गजैंपल तो कोई घंपाउंड जानते हैं तो अ क्यों बता सकते हो आप कि नैटोजन को कुछ नहीं जानते जिसमें तीन बनाता हुग वह कि यह मैं बता सकते हो कि एक अलग चीज़े चलो कोई बात में एक बार हाँ जी शाबाश एन इस ट्री भी है सही बात है आपके बट अपन जो बांवा करने से एन अश्रीक यह किस तरीके से अमोनियायस का एक्सेंपल कि शुक्ट शुक्त कर दो पर शुक्त जैसे आपने बताया ना, NO3 में एक्चुली क्या होता है, जैसे, कितने एलेक्टरोन होते हैं नेटोजन के पास, फाइव होते हैं, तो दो तो इधर लग गए, दो ऐसे होते हैं, यह मैं आपको दिर दर ही बता सकता हूं, दो ऐसे ऑक्षिजियन, एक कोडिनेट बाउन होता है इस पर कोई लोन पेर नहीं होता, मतलब पांच एलेक्टरोन पांचो पांचो लगे, एक, दो, तीन, चार और पांच, तो यहां पर आपके पास क्या हूआ, अमोनिया हूआ, अब मानलो जैसे, इसके विए प्रकोशन आता आपने पास, जैसे लिखने की वैसे जोटने अपन डिसकर्स ही कर रहे है, यह कोडिनेट बाउन में भी आपको नहीं समझाओंगा, चिंदा मतलब, इसमें जैसे, जैसे एक कॉशन आता है, दी, बाउन एंगल, लिखने की जोटनी है, इन आमोनिया वोड़ भी, a. greater than 109.5 degree, b. less than 109.5 degree, c. D, equal to 109.5 degree. D, cannot be predicted. क्यों भी बताएंगे? अगर आपसे बूछाएंगा एक वोनिया में बॉन्न आंगल, कल की लास अटेंड की थी? नहीं, ऑन्लाइन तो थे नहीं, आप अफ लान आयनी थे? है recording देख लिए आज ले पकी बात है copy में काम पुरा है कल का काम लिखाव है ओके हाँ जी बताओ equal to 109.5 degree ओके एक अंसरा है C हाँ जी क्या कहते है अब एक ने C बोलाद सारे C या अपने copy भी लगाएंगे हाँ जी B B for boy लेजर बने 9.5 degree ओके हाँ जी गुग लें तो D भी बोल क्यों सही में D हो रहा है अला नहीं कर दिया हाँ जी B नहीं मैंने कब लिखा है बोल जी अब अब कोशन क्या है क्या क्या आएगा क्यों लेज देन क्यों आएगा अच्छा बुक से देखा आपने अच्छा बुक से देख लिए वेल्यू तो लिखिये होगी अच्छ लिखिये क्या है आप एक बात को समझना के जो कल मैंने जैसे चार पैन लेके बाद देना पैन जाना हमने टैट्रा एक राटर एक दिना चार एक रेक्टों पेर के हम ने जो मेंटरी कुछ ऐसे बनाइथी कंद थी अब क्या हुआ कि यह अब इसमें क्या है कि इसमें यहां पर क्या हो गया कि A B 4 नहीं है है तो इलेक्ट्रों पेर चार लेकिन यहां पर लॉन पेर आगया अब लॉन पेर यहां पर बैटा हुआ है ना वह इंपर दबाव डालता है वह दबाव डालेगा तो क्या होगा क्योंकि उसका रिपर्शन स्टॉंगर है तो दबाव डाले से क्या होगा यह पास आजाएंगे तो उससे क्या होगा बॉन्ट एंगल कम हो जाएगा क्या वेल्यू आएगी वह हमारा काम नहीं है याद रखनी थी 109.5 रेगुलर के अंदर वह में एक standard situation है याद रखनी थी बाकी हमें सिर्फ यह judgment करना होता है कि bond angle पहले से कम आएगा या जादा आएगा बोलो समझा ही में जबाद तो यह यह चीज है जो आपको पता लगानी थी मैंने एक ना रख दिया है तो अलसर आपका आएगा इसमें डाउटली लेस दन 109. अब इसके बाद देखो कि कैना अब टेक्टेट का मतलब होता है अप अनुमान लगाना होता है अनुमान नहीं लगाना है अपने अपने लगी है अब ता आदे रहनता पढ़ा है कैसे निकलेगा पता कितना टॉर्चर हाँ कि अब तो आपके दिमाग क्या चल रही है तो वह क्या होता है कि आपके चूज देखेंस अनुमान लगा लिया कि भी लास देन अगर मतलब वह उस टेमप्रव डिसें लेना बड़ता है वह इसले गलता कि क्या प्रिट करा लिया हमने कर लिया हमने तो आप कैसे कैसे नहीं कि अब अपने कर लिया अगला कॉंसा करेंगे इसमें नहीं अब कॉंसा करेंगे कि अधिया चार एलेक्ट्रॉन पेर जिसमें से दो बॉंड पेर और दो लेंग जाना है या लें चलो कोई बात नहां बटाओ अब टू ठीक है कोई बात नहीं तो यहां पर क्या हाँ के पास अगला बनाईए अब आप बात करतें तो इसमें क्या है आपके पास और पिर वे चारेक्टर लेक्टर वेर की स्क्षिन क्या होती है ऊदर चारों के चारों बॉंद फिर होते हैं तो है इजिMI यानि कि कोई भी अगतना हो ऑबी मौलेक्टिओल में करा दो अधि के पढ़े जाके पढ़ जाते हैं पढ़े जाते हैं आएया में पढ़ूजर परी में मुश्किल हो जाएक ना कि यह था कि फॉर से ही वह जन्रेट करोंगा यह एक बार बलाना नहीं पर देखना ज़ए कि यह आपके पास क्या हुआ एक एक एतादिया एक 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 एतादिया इनकी जगह फर क्या लगाने आपने एक लोंटेर यह एक लोन करिए चीक है तब जागी पात अब क्या है इसमें आपके पास क्या चीज आई एबी टू एटू तो इसमें यहां पर इस जेमेट्री का नाम बनेगा फिर से इसको क्या बोलते हैं बेंट या V-shape या एंगुलर बेंट या V-shape या इंगुल समझागी बात एक्जैम्पन सोचते हैं इसका अजी सुर्यांज यह जो एटम है इसके कितने वेलेंस इलेक्ट्रॉंज है 6 कैसे बता लगा आपको 1,2,3,4,5 and 6 इसके ठीक है 6 वेलेंस इलेक्ट्रॉंज वाला कोई अलिमेंट बताएंगे रख्षा करेगा को मुरत निकलवाएं पंडेजी को बुलाएं को करता क्या घर जाके अराम कर पर चल रहें कब तक है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कोई ऐसा इलेमेंट जिसके वेलेंस इलेक्ट्रॉंज हो अजियर्श ऑक्सीजन कैसे बिदा लगाएं आट होता है टॉमिक नमरों चेह हुएं पर्स वेंटी आड़ेंस यादे न सबको बेशी जो प्रेट को अगे कैसे बताऊंगा अब दो आपके पास आण तो अब देखो क्या है यहां पर आपके पास क्या है यहां अग्सीजन अग्सीजन के दो गॉंड वाला कोई ऐसा मॉलिक्यून जो हो सबसे कॉमन हमने भी करने निए हमने बेसिकल्वी प्लॉक के ऐलिमेंट्स कोई लेना सट्राइप थे तो है वह भी होते हैं है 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 वाटरिस का इसेंपल है ठीक है अब जैसे अब यह चीज़ आ गया आपके पास है तो मैं आपको एक कॉश्चन जैसे पूछता हूं ठीक है यह लिख लिख लो कोई बाद लिख लो है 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 कि कॉछल देता हूं मैं आपको चामेरे से बेखले चेकर जर्स पेया क्ट इसे अभानें आ bond अमोनिय uh हम क्या सा करते हैं चलो अमोनिया वॉटर बोड़न ट्राइफलोलाइट असल फटाइक्ट बस यह कर दो परचाने होगी टेंचन होगी असते अच्छे लगते बच्छे टेंचन नहीं लगते अजी दुरूब अजी अजिए असेंडिंग का मतलब क्या से क्या होता सबसे बढ़े चोटे से बढ़ा जैसे अपन अपन असेंड हील करते हैं वुद्दा पार पर चड़ते हैं अजिए मतलब उतरते हैं तो असेंडिंग ऑटर ऑफ बॉंड एंगल आपने निकालना है यहां पर आपके पास है अमोनिया वॉटर एक काम और करो इसमें CH4 भी कर दो साथ ठोड़ा सप्रीज एक काम और साथ में CH4 भी कर दो कर लिया है अजिने रहा बताओ नहीं कर आप कर दो जो कि रहा कर दो आप कर दो पया तो जो आपके अज़के पने ज़के अज़का प्सकेलना है झाल प्रपक स्वालु Churchill अब आपको इन में बॉंड एंगल का अंदाजा लगाना है एक बात आप समझिए यहां पर बॉंड एंगल कितना होता है 109.5 डीक्री रेगुलर जोमेट्री है और यहां पर बॉंड एंगल कितना होता है 120 ठीक है अब सबसे ज्यादा तो बीएफ्री में हो गया इसमें कोई शक्त नहीं है क्योंकि बाकियों में तो और कम ही होने वाला यहां पर 109.5 डिगरी है तो अमोनिया में उससे एक कम बलब एक लों पर आगया तो रिपल्शन और जादा दबाव पड़ेगा और वाटर में और भी कम तो स सबसे क्राइब बॉंड एंगल रहेगा है इस तूओ में उसके बाद अमोनिया में उसके बाद सी एच फोर में उसके बाद भी एक इस चीज़ को थोड़ा सा समझते हैं अपने एक बार पैन देना फिर से मेरे को चार लिख लेना एक वर मैं लिखने का टाइम देतूंगा कि लाओ आफाल तू अले पैने तो तो क्या था जो में आप बात को सब्सक्राइब कैसी थी कि टेट्राइडल ऐसी थी कि टेट्राइडल थी सब्सक्राइब अब इसमें क्या है जब हमने यह रेगुलर जुमेटरी थी बॉंड एंगल था 109.5 डिक एक अटाया रिपल्शन बड़ा रिपल्शन से यह कुछ करीब आ जाएंगे जैसे अमोनिया में पेरामिडल जमेट्री में थीक है अब हमने क्या करा एक और अटा दिया वाटर केस्ट मतलब कि बॉंड पेर घट गया लेकिन लोन पेर है तो यह लोन पेर मिलकर और ज्यादा इसको दब यह AB3L टाइप का है यह AB2L2 टाइप का है तो यह में इसमें कर रहा है यह तो आपका 120 डिग्री वाला है यह वर 09.5 डिग्री यह उससे कम है यह उससे भी कम हो नहीं सब से कम है यह आपने कुल मिला कि क्या देखा कि लोन पेर अगर बहते हैं तो बॉंड आंगल नॉर्मली यह तो तो से बता है कि थीक बता है समिजने में टाइम लगता है लेकिन मैं जो आप से बार-बार कह रहा हूं कि हमें खुद भी इंकुट देना है थीक है टाइम किसी के पास दो टाइम निकालना बड़ता है तो टाइम कैसे निकालना है वो आप देखो you have to manage है ना को एक से वह उसी समय में इतने महान बन गए ठीक है और है तो दिन के 24 गंटे ही तो वह कैसे आपने उटिलाइस करने हैं तो समय किसी के पास की होता समय तो निकालना पड़ता है तो एक आदक डालने हुद गए कि अपने काम इनको एक डिसिब्ली और जो डिसिब्लींट रहते हैं उनके पास जीवन में और दूसरे जो है ना मतलब रिलेक्स करने लिए लेजर के लिए टाइम होता है वरना सारे वह हम लोग जैसे बिजी लिए है हम सारे दिन तो टोकरा ड पिकार लोग रोज कुछ वजन अपना टोकरी आपके सिर्फ पे डाल देते हैं तो आप आप सोचो जैसे आप टोकरे चक चक के आप सिर्फ पे ले जाते हो गर्ण अब या तो आप ऐसे लेखे घूमते रहें या उसको जाके उतार दो तरीके एक तो छोड़ दो पढ़ाई ठीक है और या फिर यह कि आप उसको इंवाइब करो आप चीजों को खुद समय तो हाँ स्यारफ को समय पर फोन करूआ है ठीक है शिकायट लगाओ मैं तरी फिर क्या अब आपके पास जो है यह अभी तक हमने क्या कर लिए अब अगर चार बॉन प्रेंट में अगला मॉडिफिकेशन लाओं तो क्या होगा तो यहां तक बात कता होगी चार नहीं चार लेक्टां प्यार्यंगे सारे इसटर्टेजट फ़र्म्स देख लिए अब हम क्या करेंगे हैं तो फाइम में रेगुलर जोमेट्री मिष्टी क्या होती है बताएंगे मैं नहीं है कि आप यहां थे नहीं है पता लगिया यह नहीं है इसे मैंने आपसे पूछा मैंका तेरी बारी आएगी अब सवाल दुबारा ने बताना बताओ जवाब दो है न कमाल की चीज आप देखो इंसान मतलब कहीं का कहीं बहुत सकता और कितनी जो से बोल ले उसका वाइड कर सकता है तो मैं यह पूछ रहा था एबी 5 टाइप का मॉलीकूल जो था उसकी रेगुलर जो मेंट्री होती है एबी 5 में क्या होती है और वो तो साथ हो गए पांच और तो साथ हो गया ना वो तो एबी 7 हो गया कि अंजियर्स अंजियर्स सुनके बोला या अपने आप से बोला तो ने पहले बोला वैसे आज वैसे मैं भी हरान हो इसने दो साल में पहली बार मुझ कोले आज इस बिच्चे ने ठीक है पर बहुत अच्छी बात है मुझे लगता था ही गूंगा है कि अच्छी बात है पढ़ाई कऱ। तो अब पर विफाइव की जब आप करते हैं तो तो इसमें रेगुलर जमेट्री होती है क्याँ था सक्षन ट्राइगॉनल बाय पिरामिडर ठीक है अब ये ट्राइगॉनल बाय पिरामिडर्स ते भूब बना कि दिखा तुना सकते हो क्या है आप अब यह चक्र गया है वह यह तरीका ठीक है ऐसे दमकाते रहो ना तो पड़ रहोगे तुमेरा और ना बढ़ोगे लिए एक पुए बात ने वाद ने तो भी तयार रहना ठीक है तो तो आपको अटेंटिव रहना सिखा दूंगा ना भी तो यह आपके पास आया यहां पर यह ट्राइबी आप्यावन बांड होते हैं और उद्स ना ऑट रहनः तो ना चुस्ट ना बात करेंगे यह तेब फाइव है पांचो के पांचों बांड पेर की जिए आप अब इसमें पहले जो बनाएंगे वो क्या बनेगी अपनी एबी 4L है ना चार एक लोन पे और क्या बनेगी और क्या बनेगी इए बी 2L3 और क्या बनेगी इए बी 4 अब दी आ फोर यह तो लीनियर होते इसको रहा है यह निया अपने हां जे आप मेरी आप एक बात को समझो जो मैं बोल रहा हूं उसको द्यान से सुनने के आदि डालो मैं बात कर रहा हूं यह कि अब अगर पांच में से एक लॉन पेर हो या दो लॉन पेर हो या तीन लॉन पेर हो वहां तक अब देखें कि कोई चार लॉन पेर आते ही तो लीनियर रह जाए तो यह तीन रिस्टार्ट इंजमेट्रिक बनेंगी ठीक है तो सबसे पहले अपने बनाते हैं अगला तो आज इन जुक्तों के दिमार कराव हो गया है हैं अब फोर एल कि जब आप बात करते हैं तो इसमें क्या होता है सबसे पहले मैं जो रेगुलर जुमेट्री है उसी से जनरेट करके बताऊंगा जैसे थोड़ा ध्यान से देखना मैं जैसे अपने यह बनाया था इस स्ट्रॉक्टर को है रेगुलर जुमेट्री में ऐसे बनाया जाना आप ट्रैगोनल बाय पिरमीडल मैं इसका यह इसे गुमाकर बना रहा हूं यह दिस्टोर्ट्चन भी का हूंगा ना तो मैं पहले ऐसे बना रहो इस मोल्यक्यूल को आए इसे है इस में से तिक आए कर पिरामिट पिरामिट यह से हो जाएगे आज जाएगे ट्राइंगल जो है वह मैंने वर्टिकल ऐसे कर दिया थी तो इसे अब क्या है पांचो बांट्र नहीं है बांट्र सिर्फ चार एक क्या है कि लोन प्रिट है तो यह जो में जुनरेट होती है इसके इंदर कि इस जुमेट्री का नाम होता है सी सॉप लिख रहा है पूरा कर लिए आपने काम कर लगा क्यों समय नहीं होगा आप नहीं वो श्यारब की कॉपी समझ नहीं हो मैं यह कह रहा हूं है अच्छा मैं सच में आकर देखना चाहूंगा जो लर्शरी से ग्यार भी दस्वी तक नहीं कर पाया वो इसने एक दिल में क्या कर दिया दिखावगे कि अच्छा इस नौल में डिकल के दोक्टर है कि पुष्बेक सीप नहीं है तूड़ जेगी एक तोड़ चुक है तेरे पहले ही तारे तुम भाई-बाई हो यहां पर यार इस ठीक है पहले से ठीक है कौई गोगे किन सी सौं क्या होता है देख़ा है सी सोब ने क्यों है कि अच्छा देख़ा है सी सौप सी सो क्या होता है कर दों है कि विए था यह एक तरफ इधर बैठने को इपर नीचे जूलते हैं तो स्य सूब लेक्टर भी देखा और देखा सी और सॉ ठीक है इसमें इतना बहुत है उसके बाद इसमें इसमें आप बताओ यह जो ए एटम है तू कैसे खुश हो रहा है तू कि यह एटम के कितने वैलेंस लेक्टाउं से इसके कितने वैलेंस लेक्टाउं नज़र आ रहे हैं तो शेयरब इसलिए नहीं हो सकता क्योंकि इसमें इलेक्टाउं कितने हो रहे हैं एक दो तीन चार पांचे साथ नौदस तो अगला इसके अग्जेंपल क्या होए एस एक्जेंपल क्या होए एस एस फोर सुर्फर ट्राफ्लोरेड बोलते हैं इसको कि इतने करेंगे आज और मैं एक्सपेक्ट करूँ है कल आप याद करके आएंगे ठीक है मैं पूछोगा अभी और कल आप ऐसा करो कल सारे अपने टेस्ट पेबर लिया हो अपनी ओमर शीट लिया हो कोई नंबर आपके कम जादा होते हैं तो भी हम उसको डिसकुस करते हैं तो परसर एडास टेस्ट अच्छे सी दोर थुरा सा पढ़ो आप थाकि मैं पूछो तो आपके जवाब उसको प्रमजाब था है तो कि अधि है